देश का माहौल पूरी तरह से चुनावी रंग में रंग गया है। नवंबर में देश के पाँच राज्यों में चुनाव होने हैं, जिसे लेकर सभी दल तैयारियों में जुटे हुए हैं। खासकर BJP अपनी साख बचाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसे झटके पर झटके लग रहे हैं। Madhya Pradesh में BJP की सरकार है और यहाँ पार्टी ने सांसदों और कैबिनेट मंत्रियों को टिकट दिया है, फिर भी BJP की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। BJP को Madhya Pradesh में एक के बाद एक झटके लग रहे हैं। Madhya Pradesh BJP में बगावत थमने का नाम नहीं ले रही है। हर दिन कोई ना कोई बड़ा नेता पार्टी से बगावत करता नजर आ रहा है। बीते दो दिन में पार्टी के आधा दर्जन से अधिक नेता इस्तीफा दे चुके हैं। विंध्य क्षेत्र के मैहर विधानसभा से विधायक Narayan Tripathi के इस्तीफा देने के बाद एक बार फिर से BJP को बुंदेलखंड से बड़ा झटका लगा है। सागर जिले की नरयावली विधानसभा से टिकट की दावेदारी कर रहे अरविंद तोमर ने पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। अरविंद तोमर अनुसूचित जाति मोर्चा के जिला अध्यक्ष और मुख्यमंत्री जन कल्याण प्रकोष्ठ के पूर्व प्रदेश सह संयोजक रह चुके हैं। अरविंद तोमर ने BJP पर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी द्वारा मेरी निरंतर उपेक्षा करने के कारण मैं सभी दायित्वों और प्राथमिक सदस्यता से त्याग पत्र दे रहा हूं। तोमर ने कहा कि पिछले तीन चुनाव में नरियावली विधानसभा सीट से टिकट की दावेदारी कर रहा हूं, लेकिन फिर भी पार्टी ने मुझे कभी कोई अवसर नहीं दिया। दरअसल सूबे में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए BJP अब तक 136 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर चुकी है। अब 230 विधानसभा सीटों में सिर्फ चौरानवे उम्मीदवारों के नामों का फैसला होना बाकी है। संभावना ये भी है कि सूची जल्द ही आ जाएगी, लेकिन इस बीच पार्टी से नाउम्मीद हो रहे दावेदार अब बाय बाय कर रहे हैं। गुरुवार को सागर से पूर्व सांसद लक्ष्मी नारायण यादव के बेटे और 2018 में सुरखी विधानसभा से चुनाव लड़ चुके सुधीर यादव ने भी BJP का हाथ छोड़ दिया था। पूर्व सांसद लक्ष्मी नारायण यादव ने तो खुले तौर पर हाईकमान को बहरा और अंधा तक कह डाला। इसी तरह छतरपुर जिले के BJP के पूर्व जिलाध्यक्ष पासीराम पटेल बसपा का दामन थाम चुके हैं और इसी के साथ अब करण सिंह लोधी ने भी पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दे दिया है। कुल मिलाकर बुंदेलखंड में विधानसभा चुनाव में BJP के लिए अपने ही मुसीबत बन गए हैं, जिससे कांग्रेस को मजबूती मिल रही है। db live ki report.